और अब खबर खेल के मैदान से है भारत ने इशिया कप 2023 के फाइनल में अपनी जगह बना ली है चौथे सूपर फोर्ड मुकाबले में डिफेंडिंग चैंपिन श्रिलंका को 41 रनों से टीम इंडिया ने माद भी है कोलमबो के आरपने मधासा से टेडिय में टॉस जीत कर पहले वन्ले बाजी करते हुए भारतिय टीम 49.1 एक ओवर में 213 रन पर आल अउट हो गई जवाब में श्रिलंकाई टीम 41.3 ओवर में 122 रन ही बना सकी श्रिलंका को लगातर 13 वंडे जीतने के बाद ये हार मिली सबसे स्यादा लगातर वंडे जीत के मामली में टीम दूसरे नमबर पर रही एक किस जीत के साथ आउस्ट्रेलिया पहले पर है एशे कप का फाइनल मुकाबला 17 सितंबर को होना है हलांकि इस से पहले टीम इंडिया को अभी बंगरदेश से एक मुकाबला खेलना है वहीं पाकिस्तान से श्रीलंका की भढ़न्त होगी जिसके बाद फाइनल में भारत के खिलाब उतरने वाली टीम का फैसला होगा